हेलो फ्रेंड्स, गर्मियाँ शुरू होते ही ताज़ी ताज़ी आम का सीज़न शुरू हो जाता है तो ऐसे में क्यों ना मैंगो शेक बनाकर पिया जाए। आज मैं आपके लिए घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से एकदम होटल व मार्केट स्टाइल से भी ज़्यादा अच्छा मैंगो शेक की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, Rekha Seera kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हो तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मैंगो शेक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मैंगो लिया है। तो मैंगो को आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये थोड़ी बड़ी साइज़ का मैंगो है। मैंगो को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, वॉश करके और इसे अच्छे से कपड़े से क्लीन कर लिया है। अब सबसे पहले जो मैंगो का ऊपर वाला जो डंठल वाला पार्ट होता है उसे मैंने कट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर मैंगो को बिना छिलका उतारे कट कर रही हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर कुछ दूसरी स्टाइल में इसे कट करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर मैंगो को छिलका उतार के और उसके बाद में भी इसे कट कर सकते हो, तो ये देखिए मैंने इसे हाफ कट कर लिया है बिना छिलका छीले। अब मैं जो उसका अंदर का गूदा है उसे नाइफ की सहायता से इस तरीके से कट कर लेती हूँ, क्योंकि हमें यहाँ पर इसका अंदर का पल्प ही लेना है। जो मैंगो का छिलका होता है वो यहाँ पर जूस में काम नहीं आता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसके बारीक बारीक से स्लाइस कट कर लिए हैं। अब ना मैंने स्पून लिया है और स्पून की सहायता से इस तरीके से इसके स्लाइस को निकाल लिया है और ये बहुत ही अच्छे से निकल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कितने छोटे-छोटे और सुंदर-सुंदर यहाँ पर मैंगो के स्लाइस निकल गए हैं। मैंने सारे स्लाइस यहाँ पर एक बाउल में डाल लिए हैं और मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए छिलके के ऊपर बिल्कुल भी पल्प नहीं रहा है मैंगो का। सारे मैंने यहाँ पर मैंगो कट कर लिया है और ये देखिए यहाँ पर मैं दिखाती हूँ, आम का अंदर का जो गुठली वगैरह था वो सारा मैंने अच्छे से क्लीन करके ले लिया है। तो अब हम यहाँ पर जूस बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडर जार लिया है। अब जार के अंदर हम डालेंगे मैंगो। तो मैंगो का मैं फ्रेंड्स यहाँ पर तीन से चार स्पून डाल रही हूँ, क्योंकि ये पल्प थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि मैंगो थोड़ा बड़ा था तो मैं इसे दो बार करके बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच मैंगो के स्लाइस डाल दिए हैं। उसके बाद में मैंने यहाँ पर एक गिलास दूध डाला है और अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पर पाँच से छः क्यूब आइस क्यूब डाल रही हूँ और साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच चीनी। चीनी की क्वांटिटी आप अपने अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो। अगर आप शुगर पेशेंट हो तो चीनी की क्वांटिटी बिल्कुल कम कर सकते हो। अब फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है और अब हम यहाँ पर ग्राइंडर जार का ढक्कन बंद करके और इसे अच्छे से पीस कर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे पीसना शुरू कर दिया है। तो इस तरीके से हम इसे पीस लेंगे और mango तो बहुत ही अच्छे से पिस जाता है क्योंकि बहुत ही स्मूथली सा होता है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से पिस जाता है। अब मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर मैंगो शेक को सर्व करने के लिए दो गिलास लिए हैं। तो मैं यहाँ पर दोनों गिलास में सर्व कर देती हूँ क्योंकि फ्रेंड्स मैं यहाँ पर दो mango, दो गिलास मैंगो शेक के बनाकर तैयार की हूँ। अब मैंने यहाँ पर दोनों गिलास को भर लिया है और आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा क्रीमी सा ये मैंगो शेक बनकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर मैंगो शेक को गार्निश करेंगे। तो मैंने यहाँ पर काजू, पिस्ता और बादाम के बारीक बारीक कट कर लिए हैं, तो इनसे मैं यहाँ पर गार्निश कर लेती हूँ। साथ ही में फ्रेंड्स मैं यहाँ पर mango के थोड़े से क्यूब्स बचा के रखी थी, जो कि हमने कट किया था, उसी टाइम मैंने यहाँ पर इसे बचा के रख लिया था। अब वो एक एक चम्मच हम यहाँ पर mango क्यूब्स की डाल देंगे, तो इससे हमारा ये मैंगो शेक बहुत ही अच्छा और डिलीशियस लगता है। पीने के साथ साथ जो यह मुंह में आता है तो बहुत ही अलग फ्लेवर लगता है इसका। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा।